नवश्कार दोस्तों ये वीडियो टीम सादन द्वारा बनाए गया है ये वीडियो सेरीज हम इसलिए बना रहे है ताकि शेर मार्केट अनालेसिस और फाइनेशन अनालेसिस से रिलेटेड जो बाते हैं वो हम थोड़ी सिंप्लिफाई कर सकें इस वीडियो में हम देखेंगे कि FII-related जो आकड़े है वो आप NEC की वेबसाइट, मनी कंट्रोल की वेबसाइट और ट्रेंड लाइन की वेबसाइट से कैसे निकाल सकते हैं उन आकड़ों का विशलेशन और आकलन कैसे करना है वो हमने अपने FII वाले वीडियो में बताया हुआ है FII का data NEC पर देखने के लिए आपको www.nacindia.com वेबसाइट पर जाना पड़ेगा उसमें आपको नीचे एक प्रोड़क्ट्स वाला सेक्शन देखेगा प्रोड़क्ट्स वाले सेक्शन में जाके आपको इक्विटीज पर क्लिक करना पड़ेगा एक एक्विटीज वाले पेज़ पर अगर आप राइट साइट पर आएंगे तो आपको यह एक टैप देखेगा FII slash FPI and DII activity in CM FII, FPI और DII का क्या मीनिंग होता है वो हमने अपने FII वाले वीडियो में समझाया हुआ है CM मतलब हो जाता है Capital Market मतलब वो मार्केट जिसे कभी ने पैसा उटा है क्लिक करते है उसको क्लिक करने के बाद आपको यह टेबल दिखेगी यही टेबल हमने अपने वीडियो में डिसकस किये इस यह डेटा पिरियोडिकली एनसी रिलीज करता है जिसमें आपको यह पता लग जाता है कि FII, FPI और DII ने किस थारिक को कितना नेट वेल्यू का सेल परचेस किया है चलिए आगे बढ़ते हैं मनी गंट्रोल से FII का डेटा लेने के लिए आप गूगल पर जाए मनी गंट्रोल टाइप कीजिए पहला ही लिंक रहता है आदर www.moneycontrol.com उस पर क्लिक कीजिए वह आपको साइट पर ले जाएगा साइट में फिर मार्केट्स वाले सेक्शन के जाएगे मार्केट्स वाले सेक्शन में जाने के बाद यहां पर एक अल स्टाट्स करके आपको स्टाट्स को और घंद केजिए उस्टाट्स पर कलिक केजिए बाद आपको नीछे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा नीचे आते रहे है आते रहे हैं उसके बाद यहां पर मोर का बटन दिखेगा इस्टिट्यूशनल ट्रेडिंग एक्टिविटी और मॉर पर क्लिक कीजिए पिर पर क्लिप करने के बाद वही टेपल आ जाता है जो हमने अपने FII के अनलेसेस वाले वीडियो में डिसकस की है इसमें आपको दिख जाएगा कि FII ने मार्च महीने में और डिया ने मार्च महीने में क्या सिल पर्चेस किया है यहां पर देट रेंज का भी ऑप्शन है वो भी आप एक्स्प्लोर कर सकते हैं चलिए आगे बढ़के स्क्रीनर्स में क्लिक करने के बाद एक FII related screener उसमें बने हुए है आप जाके सर्च कर सकते हैं वो आप FII related screener मिल जाएंगे हम यह वाला एक्सिस करते हैं FII FPI increasing their shareholding उसमें क्लिक करने के बाद आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि केस कंपनी में किस टाइप के movements हुए लास्ट updated कब तक है और बाकी details आप मिल जाएंगे बाकी तो आप समझ जाएंगे देखके कि दन्यवाद दोस्तों यह वीडियो देखने के लिए याद रखिए ग्यानम पर्मम बलम सीखना ही एकलोता solution है सीखना ही आपके risk को कम करेगा और आपके return को बढ़ाएगा अगर यह वीडियो पसंद आया तो लाइक करें सब्सक्राइब करें कमेंट करें दन्यवाद प्रूप प्रूप रिवाद प्रूप यह बेक्टुटा स्णद कवेंटुटा स्टतों अपका बलम सीखना ही खत्वाद रख़ाद आपके लोगद सेब्साश दोब्सक्वाद